आज के समय में जिस प्रकार से सोशल मीडिया हमारे रग रग में बस चुका है, उसे देखते हुए वो दिन दूर नहीं जब हमारी privacy in social media companies के हाथ में चली जाएगी। आप कब उठ रहे हैं, कब सो रहे हैं, क्या खा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, इवन अब तो सोशल मीडिया माइंड रीडिंग भी करने लगा है। आपने किसी भी साइट पर कोई एक प्रोडक्ट देखा नहीं कि फेसबुक से लेकर इंस्टा तक आपको चारों तरफ वही प्रोडक्ट दिखने लगेंगे। यूं तो इसको लेकर अवेयरनेस भी फैल रही है, बट स्टिल इसके दुष्प्रभावों से बचना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन सा हो गया है। आज हम जिस फिल्म पर चर्चा करने वाले हैं उस फिल्म में सोशल मीडिया के उपयोग करने से आपका जीवन कैसे दांव पर लग सकता है वो बताने की कोशिश की गई है। इसलिए फिल्म की मेकिंग कैसी भी हो, ये फिल्म एक सबक के तौर पर देखनी बनती है। रिव्यू करेंगे फिल्म GHUSPAITHIYA. कहानी एक न्यूली मैरिड कपल की है। हस्बैंड एक पुलिस ऑफिसर है तो वहीं वाइफ सोशल मीडिया के गुलाम, आई I mean mean, गुलाम ही कहेंगे करोड़ों उन महिलाओं जैसी जिन्होंने घर में क्या बनाया, क्या पहना, दीवार पर क्या सजाया, वो सब सोशल मीडिया पर साझा करती हैं। इन किरदारों को निभाया है विनीत कुमार और Urvashi Rautela ने। इंस्पेक्टर रवि यानी विनीत कुमार को उनका सीनियर एक खास काम देता है जिसमें उसे कुछ वीआईपी लोगों की फोन टैपिंग करनी होती है और इसी दौरान उसे पता चलता है कि उसकी वाइफ का किसी के साथ अफेयर है। लेकिन क्या सचमुच अफेयर था या सोशल मीडिया की लत ने उसकी वाइफ को एक ऐसे चुंगल में फंसा दिया जहां से निकलने का रास्ता केवल मौत है। इन्हीं सब उलझनों के बीच फिल्म आगे बढ़ती है और नेगेटिव शेड में देखने को मिलते हैं Akshay Oberoi, जो सोशल मीडिया से ग्रसित महिलाओं को अपने प्यार के चुंगल में फंसाकर उनका इस्तेमाल करते हैं। अब क्या कुछ घटता है इन तीनों के बीच और क्या इंस्पेक्टर रवि Akshay Oberoi यानी अंशुमन के फैलाए जाल से अपनी बीवी को निकाल पाता है या खुद ही उसमें उलझकर रह जाता है, ये सब कुछ फिल्म में देखने को मिलता है। 2017 की थिरुत्तु पायले टू फिल्म के डायरेक्टर सुशी गणेशन ने इस फिल्म को Hindi में GHUSPAITHIYA नाम से अब बनाया है। GHUSPAITHIYA GHUSPAITHIYA उसे कहते हैं जो हमारी मर्जी के बिना हमारे जीवन में आकर हमारी सुख शांति को भंग कर देता है और इस फिल्म की कहानी के लिए इससे बेहतर टाइटल क्या हो सकता है। फिल्म का स्क्रीन प्ले एंगेजिंग रहता है, कहानी में तेजी बनी रहती है और छोटे-छोटे अंतराल पर थ्रिलिंग सीन्स सोचने का मौका तक नहीं देते। अब क्योंकि इस फिल्म की कहानी आज के समय यानी इस डिजिटल दुनिया के दूसरे नेगेटिव पक्ष को दिखाती है, यानी जहां हर इंसान के दो चेहरे होते हैं, सामने कुछ और इंटरनेट पे कुछ, ऐसे में इस फिल्म से बहुत से लोग रिलेट भी करेंगे। फिल्म में सोशल मीडिया से तबाह होती जिंदगी दिखाने के साथ-साथ पुलिस डिपार्टमेंट की सच्चाइयों को भी सामने लाने की कोशिश की गई है। बेहतरीन स्टोरी टेलिंग फिल्म को देखने की एक्साइटमेंट को बनाए रखती है। फिल्म के सेकेंड हाफ में एक्स्ट्रा थ्रिल और सस्पेंस ऑडियंस को फिल्म से अटैच्ड रखने में कामयाब रहती है।
आमतौर पर Bollywood में फिल्म का मैक्सिमम पार्ट हीरो पर बेस्ड रहता है, बट इस कहानी में विलन को जिस तरीके से प्रेजेंट किया गया है वो देखने लायक है। यहाँ विलन अपने चमचों को ऑर्डर देकर हीरो को मारता नहीं है, बल्कि इस फिल्म का विलन अपने दिमाग से पूरे खेल की रूपरेखा बदल कर रख देता है। फिल्म में Vineet Kumar एक पुलिस ऑफिसर के रूप में अच्छा काम कर जाते हैं, वहीं Urvashi Rautela भी एक हाउसवाइफ के किरदार में अच्छा परफॉर्म करती दिखी हैं। विलन के तौर पर Akshay Oberoi देखने को मिलते हैं। इस किरदार में वो शांत बट स्मार्ट हैकर का कैरेक्टर प्ले करते हैं। भले खुद फिजिकली मार खाते हैं, लेकिन सामने वाले को मेंटली तोड़ देते हैं। इस तरह का विलन रेयर देखने को मिलता है Bollywood में। हाँ, हर बार बुरी तरह मार खाने के बाद आगे के कुछ सीन्स में उनके चेहरे पर पट्टियां, जख्म आदि दिखाया जाता तो फिल्म थोड़ा और रियलिटी के करीब फील होती, बट स्टिल उन्होंने अपने किरदार को अच्छा निभाया है। फिल्म की कहानी आज के समय की है, जिसके कारण यहाँ घटित सभी दृश्यों को हम बेहतर तरीके से अनुभव कर पाते हैं। फिल्म के संवाद भी अच्छे लिखे गए, हालांकि एकाध जगह और ध्यान दिया जाना चाहिए। बीजीएम ठीक है और एक्शन सीन्स बेहतरीन है। कुछ छोटी गलतियों को नजरअंदाज करके चलें तो डायरेक्शन भी अच्छा है। मुझे लगता है कि ये फिल्म entertainment के साथ-साथ कुछ सीख भी दे जाती है, जो कि फिल्म देखने का एक और रीजन हो सकता है। मेरी तरफ से फिल्म को 3.25 stars. Have a nice day.